Hello kids, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी क्लास सेकंड की इंग्लिश की टेक्स्ट बुक के
Lesson number four let's all play में दी हुई पिक्चर्स के बारे में बातें करेंगे और जानेंगे कि ये सभी बच्चे जो इन पिक्चर्स में दिए हुए हैं, देखो यहाँ पर और यहाँ पर भी दिए हुए हैं, आपस में क्या बातें कर रहे हैं वो भी हम पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों?
देखो बच्चों, लेसन का नाम है let's all play. Let's all play मतलब let us, let's, let us की शॉर्ट फॉर्म है। लेट अस ऑल प्ले मतलब आओ हम सभी खेलें।
तो चलते हैं सबसे पहली पिक्चर पर, Page No 28 पर जो पिक्चर है, Page No 28 पर देखो, इस पिक्चर को देखो बेटा, यहाँ पर picture number 1। First of all tell me what are the girls doing in the picture 1। इस पिक्चर 1 में गर्ल्स क्या कर रही हैं, लड़कियां क्या कर रही हैं? देखो, पहचानो पहचानो। हम्म, क्या कर रही हैं? खेल रही हैं, ये तो पता है, पर कौन सा खेल खेल रही हैं बताओ मुझे। देखो देखो, खो खो, वेरी गुड, आपको तो पता है, आप भी खेलते हैं क्या kho kho? Do you also play kho kho? Yes, very good. अच्छा लगता है ना खो खो खेलना? हम्म, okay, now tell me in this picture number 2, what are the boys and girls doing in this picture? Tell me. They are also playing. ये भी खेल रहे हैं, but which game? कौन सा खेल बताओ बताओ, आपको तो पता होगा, ये खेल खेलते भी होंगे ना। हम्म, स्टापू। This game is स्टापू। स्टापू खेल है ना ये है। Okay, now tell me which game do you like the most? कौन सा खेल आपको सबसे ज़्यादा पसंद है? मुझे बच्चों कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना कि कौन सा खेल आपको सबसे ज़्यादा पसंद है। ठीक है, ऐसे कईयों के होंगे खो खो फेवरेट या फिर क्रिकेट, लूडो, पिट्ठू, कबड्डी, है ना, बहुत से खेल हैं। Okay, now let's come on page number 29. Now on page number 29, अब Page No 29 पर देखो बच्चों, what can you see here? आप क्या देख सकते हैं यहाँ पर बताओ।
हम्म, एक क्लासरूम है जिसमें कुछ स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं और एक स्टूडेंट गेट पर भी खड़ा है, है ना? देखो ये है खड़ा, और ये क्या कह रहा है बच्चों को? बताओ बताओ क्या कह रहा होगा, सोचो सोचो। हम्म, खेल खेलने के लिए बुला रहा होगा, है ना? यही सोचा ना आपने भी? चलो पढ़ते हैं और जानते हैं कि क्या आप सही हैं। Let's read. Harshit, come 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 everybody, let's all go out and play some games. क्या लिखा है ये? हर्षित। देखो बेटा, ये आपको साउंड से पढ़ने हैं, ठीक है? एच की क्या साउंड होती है? ह साउंड होती है। अगर आपने मेरा फोनिक सॉन्ग नहीं देखा है तो फोनिक सॉन्ग ज़रूर देखना है इंग्लिश रीडिंग सीखने के लिए। उसमें सभी लेटर्स की आपको साउंड याद करनी है जो भी बताई गई है, ठीक है? तो देखो, एच फॉर हॉर्स। सबसे पहले कौन सी साउंड आ रही है हॉर्स बोलने में? बोलकर देखो, हॉर्स, ह आ रही है ना, तो एच की साउंड क्या होगी? ह। इसी तरीके से बाकी लेटर्स की भी साउंड होती है। आपको जो सिखाया जाता है ना फर्स्ट क्लास में आपने पढ़ा A for apple, A for ant, B for ball, B for bat, क्यों पढ़ाया जाता है? इसीलिए पढ़ाया जाता है कि आपको याद हो जाए कि किसी भी लेटर की, इंग्लिश के जो लेटर्स हैं उनकी साउंड क्या है, ठीक है। बी फॉर बॉल पढ़ाया जाता है तो ब से शुरू हुआ ना बॉल, तो बी की साउंड क्या है? ब। ओके, देखो अब हर्षित कहता है, यहाँ पर एस एच है ना, एस एच की क्या साउंड होती है? श, शलजम वाला श, ठीक है। हर्षित, हर्षित कहता है कम कम कम, आओ आओ आओ, एवरीबडी प्रत्येक, हर एक, ठीक है, सबको बुला रहा है। ये बेटा फुल स्टॉप है, ठीक, जब सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है तब फुल स्टॉप आता है। और अब लिखा है let's all go out and play some games. वो कहता है कि आओ हम सब बाहर चलें और कुछ खेल खेलें। हर्षित कह रहा है, इट मीन्स ये कौन है? हर्षित, ही इज हर्षित, ठीक है। चलो now let's come on second picture on this page. इस पेज पर सेकंड पिक्चर जो है उस पर चलते हैं। देखो इस पिक्चर में देखो यहाँ आपको क्या नजर आ रहा है? हम्म, Some students are talking to each other. कुछ विद्यार्थी आपस में बातें कर रहे हैं, है ना? पर वो क्या बातें कर रहे हैं? हम्म, गेम्स की ही बातें कर रहे होंगे। आई थिंक ये सभी बातें कर रहे होंगे कि हम क्या खेलें, बोलो बोलो क्या खेलें, है ना? हम्म, ऐसा ही होगा। चलो रीड करते हैं और जानते हैं कि जो हमने एजम्पशन किया है क्या वो सही है। देखो प्रिया, अब प्रिया क्या कहती है? प्रिया कहती है look we can play kho kho, kabaddi और पिट्ठू। वो कहती है देखो हम खो खो, कबड्डी या पिट्ठू खेल सकते हैं। ठीक है, प्ले मीन्स खेलना होता है ना। अब अली कहता है, अली क्या कहता है? अली कहता है वी कैन प्ले पिट्ठू, हम पिट्ठू खेल सकते हैं। I have a new ball, मेरे पास एक नई गेंद है। ठीक है, उसके पास एक नई गेंद है। अब हर्षित फिर से कहता है, क्या कहता है हर्षित? कहता है okay let's play पिट्ठू, will make two groups. देखो बेटा यहाँ पर विल लिखा है ना, विल, तो विल किसकी शॉर्ट फॉर्म फॉर्म है ये? ये है वी विल की शॉर्ट फॉर्म। ठीक है, वी विल की शॉर्ट फॉर्म है। तो हर्षित कहता है कि विल मेक टू ग्रुप्स। तो कहता है ओके पिट्ठू खेलते हैं, पिट्ठू खेलते हैं और क्या करेंगे फिर? हम दो समूह बनाएंगे। ठीक है, यहाँ पर फ्यूचर टेंस है और फ्यूचर टेंस में विल शैल यूज होता है। फ्यूचर टेंस मतलब भविष्य काल, आने वाला कल की खेलेंगे, गे आ गया ना, जिसमें भी गा गे गी आता है वो फ्यूचर टेंस होता है। ठीक है बेटा, चलो नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, देखते हैं ये क्या खेलते हैं। पिट्ठू खेलेंगे तो कैसे खेलेंगे। अब हम हैं Page No. 30 पर। ठीक है, अब देखो बेटा, प्रिया क्या कहती है? Priya, Raju you come and join us. Raju को कहती है प्रिया कि राजू तुम आओ और हमें ज्वाइन कर लो, मतलब हमारी टीम में शामिल हो जाओ, आ जाओ हमारे साथ खेल लो। अब राजू कहता है all right I will join your group. All right का मतलब ठीक है, मैं अभी तुम्हारा ग्रुप ज्वाइन कर लेता हूँ, तुम्हारा समूह ज्वाइन कर लेता हूँ, मतलब तुम्हारे समूह में शामिल हो जाता हूँ। अब देखो ऑल, ऑल मीन्स सभी। अब सभी कहते हैं, क्या कहते हैं सभी? सभी कहते हैं hurrah, let's start, it will be a great fun. Hurrah बेटा खुशी में हुर्रे बोलते हैं ना, हुर्रे, तो ये यही लिखा हुआ है, इंग्लिश में होता है हुर्रा। ठीक है, खुशी में यह बोला जाता है। अब लेट्स स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट किसकी शॉर्ट फॉर्म है? लेट अस की, लेट अस। आओ हम शुरू करते हैं, इसकी हिंदी है।
ये क्या लिखा मैंने? Let us. Let us मतलब अस क्या? हम, ठीक है। Let us start, हम सभी शुरू करते हैं। It will be a great fun, यह बहुत ही मज़ेदार होगा, ठीक है। अब देखो नीचे पिक्चर्स भी दी हुई हैं उनके पिट्ठू खेलते हुए, देखो हाथ में बॉल भी है उसके, और ये देखो ये क्या किया, ये टावर भी बना लिया है पिट्ठू का खेलने के लिए, है ना। और इसने फेंकी बॉल और ये टावर टूट गया, है ना। और फिर अब क्या करेंगे, ये देखो खुशी से झूम रहे हैं बच्चे कि टावर टूट गया है। अब देखो अब क्या करेंगे, दोबारा से टावर बनाएंगे ना। देखो अब वो क्या कर रही है, अब बॉल फेंकी तो इसने क्या किया, इस लड़की के हाथ में बॉल है ना, वो भी फेंकने जा रही है, और उसने बॉल फेंकी और वो बॉल कहाँ गई, देखो देखो, ओ ये तो बच गया, वरना इसको लग जाती है ना। देखो यहाँ से जा रही है ना, और क्या हुआ, ये दोनों खुश है। क्यों खुश हैं? देखो ये भी खुश है, सभी खुश है ना। खेलते हुए तो आप सभी खुश होते हो, है ना बच्चों। सभी को खेल खेलना इतना ज़्यादा पसंद होता है कि बस पूछो मत, सब काम छोड़ देते हो खेलने के लिए। पर सभी का अपना अपना टाइम होना चाहिए, है ना। पढ़ाई का अलग टाइम होना चाहिए, खेलने का अलग, खाने का अलग, नहाने का अलग, ठीक है ना। देखो बच्चों इसमें हम वर्ड मीनिंग्स भी रीड कर लेते हैं। देखो यहाँ पर है सबसे पहले एवरीबॉडी। एवरीबॉडी का मतलब क्या? प्रत्येक व्यक्ति, ठीक है। और अगला है सम। सम का क्या अर्थ होता है? सम का अर्थ होता है कुछ। गेम्स, गेम्स का अर्थ होता है खेल। और ज्वाइन, ज्वाइन का अर्थ होता है शामिल होना। अब देखो ये क्या लिखा है, लिखा है ग्रुप्स। ग्रुप्स का अर्थ होता है समूह और फन, फन का मतलब मज़ा। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। अच्छे से रीड कर लेना, ठीक है, अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना रीडिंग की। सभी को रीडिंग ज़रूर करनी है। इंग्लिश और हिंदी दोनों ही रीड करने की प्रैक्टिस होनी चाहिए इतनी अच्छी कि फटाफट पढ़ते जाएं, बीच में अटके ना, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है, एक पेज हिंदी का पढ़ लो और एक पेज इंग्लिश का पढ़ लो, ज़्यादा नहीं, थोड़ा पढ़ लो, एक पे, एक एक पेज पढ़ लो, वो भी काफ़ी है, ठीक है। पर आपको डेली रीडिंग करनी है हिंदी की भी और इंग्लिश की भी, इससे आपकी रीडिंग इम्प्रूव होगी, ठीक है बच्चों। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। और हाँ, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और उसी के साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।